दोस्तों मैं मुस्कार निशाब का सौगत करती हूँ आपके अपने यूपी लाइब हैडर न्यूज चैनल पर आएगे नजर डालते हैं खबरों की तरफ पर नाला कपजा हो जाने के कारण नहीं निकल रहा है नापदान का पानी पीडित ने लगाई न्याय की गौहार पूरा मामला सयद राजा थाना अंतरगत निवादा गाउं का है जहां पर पीडित परिवार ने नाली की समस्या को लेकर न्याय की गौहार लगाई है पीडित परिवार का आरोप है कि जबरन बलपूरबक मनबढ लोग नाली कबजा कर रहे हैं पर जनों ने बताया कि नाली कबजा हो जाने की कारण घर का पानी नहीं निकल रहा है मनबढ वर्सों से चली आ रही नाली को बलपूरग सीमेंट बालू इट इत्याद मटेरियल से जाम कर दिया है जबकि इससे पहले दोनों पचके सहमती से लिखित रूप से नाली पानी निकासी के लिए स्विकिरती हो गई थी फिर जबरन नाली कबजा किया जा रहा है पिरित परिवार ने प्रशाषन का ध्याला कर्शित करते हुए समस्या से निजात दिलाने की मांग की है परिफित प्रशाषन के स्विकिरत्ते हैं अभी इन अभी नाली का बिवाद हो रहा था और क्या है पुरा मामला बहुत पहले का है इसमें जो है कि थोड़ा सा कामजोर और जबगोड़ास्ट दोनों के लनाई हैं, जो अब बपापदादाग हैं जो अब एक रादा है । जमीन जहां पर उपंडी जी मताम बने तो देवी जी के नाम से कोर्टी जी मिलने है उसको इन लोगों ने अतिकर्मन करके कभ्जा चाहिए और इसके बाद नोगों का उग्मार घैरस्ता बनाए एपने धर किस अच्छा के लिए पानी ओनी निकलने के लिए जाने के लिए कभजा कर लिया कि क्या नाम है आपका अभी अभी जो बीवाद हो रहा है नाले का कैसा बीवाद है और कभ का बीवाद है अभी जो नाली है और नौरंग पांडे जो बीपच्छा नौरंग पांडे हैं तो बता रहे हमारे जमीन में और नत्नी जी के परियान बता रहे हैं कि हमारे अब लोग छोड़े हैं तो क्या मामला है इसके बारे मताईगे आप लेख रहे हैं कि अब लेख रहे हैं कि कॉन कबजा कर रहा है कर रहा है क्या नाम है क्या नाम है हम तो मेटिया हम लोग पर बाहर से आए क्या नाम है क्या नाम है